फ्रेंड्स, अगर आप एक ऐसा ऐप ढूंढ रहे हैं जिससे कि आप अपने मोबाइल से ही फ़ोटो एडिटिंग या फिर आप एक यूट्यूबर हो तो आप अपने चैनल के लिए चैनल आर्ट या फिर वीडियो का thumbnail आप क्रिएट कर सकें। सो आज की इस वीडियो में मैं गाइज आपको बताऊंगा एक ऐसा ऐप के बारे में जिससे आप फ्री में प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप उसे अपने वीडियो का thumbnail आप काफ़ी आसानी से क्रिएट कर सकते हो। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि आने वाले हमारे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो गाइज अब हम जान लेते हैं उस ऐप के बारे में और उसमें हम एक यूट्यूब के लिए thumbnail क्रिएट करके और देखेंगे कि कैसे हम उसमें वर्क कर सकते हैं। सो गाइज आपको प्ले स्टोर पे एक कैनवा नाम से एप्लीकेशन मिलेगा जिसको आपको डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद आपको उसको ओपन करना है। तो गाइज आप इसको ओपन करते हो। सो गाइज आपको यहाँ वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then आपको आप देख सकते हो कि यहाँ पे Facebook का अगर आपको बैनर बनाना है या यूट्यूब से रिलेटेड कुछ भी आप कोई भी बैनर बनाना है तो आपको यहाँ पे सिंपली सर्च करना है। अगर हम यहाँ पे यूट्यूब अगर सर्च करते हैं तो गाइज़ आप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि आप YouTube के लिए चैनल आर्ट बना सकते हो, YouTube चैनल लोगो बना सकते हो, डिस्प्ले ऐड कर सकते हो या फिर YouTube thumbnail भी आप बना सकते हो। तो गाइज़ हम YouTube thumbnail पे क्लिक करेंगे तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा कि ये इस पे ऑटोमेटिक ये जो टेम्पलेट डिफाइन करके दे देता है। तो गाइज़ अगर आपका इससे रिलेटेड अगर वीडियो है तो आप इसमें से आप चूज करके आप इसमें एडिट कर सकते हो। बट हम यहाँ पे ब्लैंक को चूज करेंगे। सो हम अगर इसका आप कलर को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टैब करेंगे, फिर यहाँ से कलर को चेंज करेंगे। तो हम यहाँ पे ब्लैक कलर ले लेते हैं। और फिर अगर आप इसमें फ़ोटो को ऐड करना है आपको तो प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं गाइज तो ये आपको जाना है गैलरी में। और गैलरी में जाने के बाद गाइज आप यहाँ से अपना फ़ोटो, वो फ़ोटो आपको लेनी है जिसका बैकग्राउंड रिमूव हो। तो बैकग्राउंड अगर रिमूव करना आपको नहीं आता है तो गाइज मैंने पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया हुआ है एक ऐप के बारे में जिससे कि आप उसमें से आप कंप्लीटली बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो, चाहे आपके बैकग्राउंड में मल्टी कलर हो। तो गाइज उसका मैं लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या ऊपर आई बटन पे भी आप मिल आपको मिल जाएगा, उसको आप वॉच कर सकते हो। तो गाइज हम इस पर क्लिक करेंगे तो गाइज आप देख सकते हो कि यहाँ हमारा फ़ोटो आ चुका है और इसको हम इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग और इसको हम वहाँ पे लगा सकते हैं। देन अगर आपको इसमें कुछ एलिमेंट वगैरह भी अगर आपको डालना है तो गाइज आपको फिर से प्लेस टू यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे और प्लस पे क्लिक करने के बाद एलिमेंट पे जाएंगे और यहाँ से गाइज हम यूट्यूब का जो भी आपको सर्च करना है आप यहाँ से सर्च करके आप ले सकते हो, बट हम यूट्यूब से रिलेटेड बना रहे हैं तो इसको हम यहाँ पे कर लेंगे। फिर इसको हम इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करके हम यहाँ पे इसको अपने हिसाब से फिट कर लेते हैं। तो गाइज़ अगर हमको यहाँ पे अगर टेक्स्ट वगैरह कुछ ऐड करना है तो फिर से आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे टेक्स्ट पे हम जाएंगे और टेक्स्ट पे हम यहाँ से बहुत सारा फंट मिल जाएगा आपको। यहाँ पे सारे ये फंट है तो अपने अकॉर्डिंग आप फंट ले लीजिए। तो हम इसको चूज कर लेते हैं और फिर हम यहाँ पे आ, क्लिक करेंगे तो गाइज यहाँ पे हम लिख सकते हैं जो भी आपको रिक्वायरमेंट हो वो आप लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे यूट्यूब चैनल हम यहाँ पे लिखेंगे। आप यहाँ पे अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हो। इसको आप इंक्रीज़ या डिक्रीज़ भी आप <coughs> गाइज कर सकते हो, या फिर आप इसको अगर मूव करना चाहें, अगर आप मूव करना चाहें तो गाइज आप इसको मूव भी कर सकते हो। देन हम अगर आपको फिर से कुछ इसमें लिखना है तो आपको फिर से प्लस वाले आइकन पे यहाँ पे जाना है। फिर आप कोई फंट को चूज करिए। देन आपको यहाँ पे यहाँ पे गाइज हम लिखेंगे जो भी आपको रिक्वायरमेंट हो वो आप लिख सकते हो। एज ए हम रेफरेंस आपको बता रहे हैं कि आपको कैसे काम करना है। तो गाइज हम यहाँ पे वेरी वेरीफाई कैसे करें, तो गाइज हम यहाँ पे यहाँ पे इसको ऐसे करेंगे, फिर इसको इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हम गाइज हम कर सकते हैं। तो गाइज हम इसको अपने हिसाब से फिट कर लेते हैं। और अगर इसका कलर आप चेंज करना चाहें गाइज तो यहाँ से आप कलर वाले पे जाएंगे और देन आपको यहाँ पे बहुत सारा कलर मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे कलर को यहाँ पे फिल कर देंगे। अगर इसमें आप कोई एलिमेंट वगैरह भी ऐड करना चाहते हैं तो प्लस वाले आइकन पे जाएंगे और एलिमेंट पे जाएंगे तो गाइज आप यहाँ पे इमोजी वगैरह आपको मिल जाएंगे, तो ये भी आप इसमें यूज कर सकते हो गाइज। तो आप देख सकते हो इसको हम डिक्रीज़ करके और यहाँ पे अगर यूज करना चाहें तो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। सो गाइज़ अगर आप इसमें मैंने आपको एज ए रेफरेंस मैंने करके दिखाया है कि आप कैसे काम कर सकते हो। अगर आप इसमें काफ़ी सो गाइज, मैंने इसमें आपको एक रेफरेंस के तौर पे मैंने बताया है कि आप इसमें कैसे काम कर सकते हो। अगर आप इसमें और बेहतरीन तरीके से अगर आप इसमें डिजाइनिंग करना चाहते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगा के आप इसमें डिजाइनिंग आप कर सकते हो, तो काफ़ी बेहतर आप कर सकते हो। तो जैसे ही गाइज इसका अगर आप सारा डिजाइनिंग कर लेते हो तो फिर आपको ये ऊपर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है, तीर वाले ऑप्शन पे। फिर आपको यहाँ पे सेव एज का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो गाइज ये धीरे धीरे जैसे आपका नेट का स्पीड है उस हिसाब से ये डाउनलोड हो जाएगा गाइज। तो ये आपके गैलरी में डाउनलोड हो चुका है। हम चल के आपको दिखा भी देते हैं गाइज, गैलरी में डाउनलोड हो चुका है। सो गाइज आप देख सकते हो कि जो मैंने क्रिएट किया था तो ये यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। तो गाइज आप टाइम स्पेंड करके आप इसमें काफ़ी अच्छा अपने वीडियो का thumbnail आप बना सकते हो। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हो। तो गाइज फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।